तो हेलो गाइस, तो कैसे हो आप सब लोग। सो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं top 10 strongest slug slinger of Slugterra के बारे में। तो हाँ, उससे पहले मैं आपको ये बता दूं, डिस्क्लेमर डाल दूं कि मैं इसमें Will Shane और Will Shane के डैड को नहीं लेने वाला, क्योंकि मैं चाहता हूँ इसमें एक ही शेन काफ़ी हो। और मैं कुछ स्लिंगर्स को भी नहीं ले रहा हूँ, इंक्लूड नहीं कर रहा हूँ, जो इतने खास भी नहीं है। तो ये लिस्ट एकदम सोच समझ के प्रिपेयर की गई है। तो वीडियोस पे जितनी लाइक्स आते रहेगी उतनी जल्दी न्यू वीडियोस आते रहेगी। तो फिर बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलो अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। तो जो हमारी नंबर 10 पोजीशन पे है वो है स्लिंगर, वो है प्रोंटो। प्रोंटो एक तरह का मेलानॉइड है। प्रोंटो का मेन काम है डायरेक्शन और गाइड करना। ये Shane gang का मेंबर है। प्रोंटो इतना खास भी नहीं है स्लिंगिंग में, पर लेकिन कभी कभार वो बहुत सारे चमत्कार कर देता है। वो उसने अपने फ्रेंड्स को भी बचाया था और साथ ही साथ Dr Black पे अटैक भी किया था। तो प्रोंटो कभी कभार बहुत ज़्यादा अच्छी स्लिंगिंग कर लेता है। और प्रोंटो का मेन काम है गाइड करना, जो वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा करता है। और साथ ही साथ ये बहुत ही ज़्यादा फनी कैरेक्टर है। और प्रोंटो साथ ही साथ एक मेलानॉइड किंग है, तो इस वजह से प्रोंटो हमारी नंबर 10 पोजीशन पे जगह बनाता है। तो जो हमारी नंबर 9 पोजीशन पे है वो है ब्लाइट। ब्लाइट एक बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्लिंगर है और ये ज़्यादातर नियोटेक्स स्लग और वाइन ड्रिल स्लग्स को बहुत ही ज़्यादा अच्छे से यूज़ कर सकता है, जो है एक गैस के और प्लांट वाले स्लग, और बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्लिंगर है। और इसने Elie Shane के डैड के साथ भी लड़ाई की थी Will Shane से, और इसके डैड Will Shane ने इसे किधर ब्लाइट को एक गुफे में बंद कर दिया गया था। और ब्लाइट बाद में Dr Black के जाने के बाद ब्लाइट वापस आ जाता है Elie Shane से लड़ने। और ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्लिंगर है। इसने लगभग बहुत सारी तबाही मचाई थी Slugterra में, तो इस वजह से ये हमारी नंबर 9 पोजीशन पे जगह बनाता है। तो जो हमारी नंबर 8 पोजीशन पे जगह बनाता है वो है जॉन बुल। जॉन बुल शुरुआती एपिसोड में इंट्रोड्यूस हुआ था Slugterra के, और जॉन बुल ज़्यादातर हैमस्टोम जैसे स्लग को और आर्मर शेल जैसे स्लग को ज़्यादा इस्तेमाल करता है, जो पावरफुल स्लग है। और जॉन बुल ने शुरुआती एपिसोड्स को इलाई को भी हराया है। और जॉन बुल बहुत ही अच्छा स्लिंगर है और इसने लगभग बहुत सारी स्लिंगेज मैचेस जीती है और बहुत ही कम हारा है। और ये Dr Black के साथ काम करता है और ये ghouls को भी बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल करता है, तो इस वजह से हमारी नंबर 8 पोजीशन जगह बनाता है। तो जो हमारी नंबर 7 पोजीशन पे आता है वो है बॉस एम्बर। ये स्क्रैप फोर्स टीम मेंबर का लीडर है और ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा है और लगभग इसके 6 हाथ है। और बॉस एम्बर बहुत ही ज़्यादा अच्छी स्लग स्लिंगिंग कर लेता है। बॉस एम्बर के पास ज़्यादा हाथ होने की वजह से वो एक ही टाइम पे बहुत सारे स्लग्स को शूट कर सकता है, जो उसे सबसे बड़ा एडवांटेज देता है। और बॉस एम्बर ने अपनी टीम का लगभग 3 बार नाम बदला है और इस वजह से नई हमारी नंबर 7 पोजीशन पर जगह बनाता है।
तो जो हमारी नंबर 6 पोजीशन पे है वो है Trixie. Trixie Shane gang member की टीम मेंबर है और ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और साथ ही साथ इसे वीडियोस बनाने में बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट है। और ट्रिक्सी ज़्यादातर स्लग्स को यूज़ करती है, एरैक्नेट स्लग्स को, और इसे लगभग हराना मुश्किल है क्योंकि ये एक Shane gang की मेंबर है। और साथ ही साथ हमारे एक और एक मेंबर आता है जो नंबर 6 पोजीशन पे वो है कॉड जेन। ये भी Elie Shane टीम का मेंबर है और ये एक अच्छा मैकेनिक है, बहुत ही अच्छा मैकेनिक है। ये बहुत सारे मैकास को तैयार करता है और साथ ही साथ उन्हें अपग्रेड करता है। और ये Elie Shane का टीम का मेंबर भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और कॉड जोन और ट्रिक्सी एक साथ जब मिलके काम करते हैं तो इन दोनों को हराना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। कॉड जोन ज़्यादातर रैमस्टोन यूज़ करता है और ट्रिक्सी ज़्यादातर एरैक्नेट स्लग यूज़ करती है। तो इस वजह से ये दोनों हमारी नंबर 6 पोजीशन जो है जगह बनाते हैं। तो जो हमारी नंबर 5 पोजीशन पे जगह बनाता है वो है डिएल्बोज नाचोस। जी हाँ, Slugterra का सबसे खतरनाक स्लिंगर और Dr Black का लेफ्ट हैंड। ये ज़्यादातर ghouls को इस्तेमाल करता है और डिएल्बो नाचोस की पर्सनैलिटी बहुत ही ज़्यादा ऑसम है और ये ghouls के साथ साथ ये Dr Black के साथ काम करता है और ये डार्क बेन का मेंबर है और साथ ही साथ ये काले पानी का भी इंचार्ज है जिससे ghouls बनते हैं। और इसने Elie Shane और Elie Shane Shane gang को टीम मेंबर को भी बहुत बार हराया है। तो इस वजह से ये हमारे नंबर 5 पोजीशन पे जगह बनाता है। तो जो स्लिंगर हमारी नंबर 4 पोजीशन पे जो जगह बनाता है वो है ट्विस्ट। जी हाँ, राइट हैंड Dr Black का, और ये ज़्यादातर टगलेट स्लग को यूज़ करता है जो इल्यूजन बनाता है। जो जी हाँ, ये बहुत ही ज़्यादा चालाक बंदा है। ट्विस्ट बहुत ही ज़्यादा चालाक बंदा है। ये पहले Shane gang के साथ था लेकिन बाद में इसने Shane gang को धोखा दे दिया और Dr Black के साथ काम किया और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा स्लिंगर है। ये और Elie Shane दोनों राइवल है। लगभग ट्विस्ट को हराना नामुमकिन है क्योंकि ट्विस्ट के पास एक ऐसा स्लग है, ठगलेट स्लग, जो बहुत ही ज़्यादा इल्यूजन बना सकता है और ज़्यादातर लोगों को कन्फ्यूजन कर सकता है और इसकी एबिलिटी भी बहुत ही ज़्यादा अलग है। जी हाँ, ये कभी कभार तो शैडो क्लैन जैसे शैडोज़ बन सकता है और कभी कभार अपने आप को गूल में तब्दील कर लेता है। तो इसका स्लग जो है उसे बहुत ही ज़्यादा खास बनाता है और ट्विस्ट इस वजह से हमारी नंबर 4 पोजीशन पर जगह बनाता है। तो जो हमारी नंबर 3 पोजीशन पे स्लिंगर है वो है अनबीटेबल मास्टर। अनबीटेबल मास्टर को मैंने थर्ड पोजीशन पे इस वजह से रखा हूँ क्योंकि ये लगभग Dr Black से हार गई थी। जी हाँ, पर Dr Black ने उन्हें चीटिंग से हराया था, पर लेकिन ये हार गई थी और साथ ही साथ ये बहुत ही ज़्यादा बूढ़ी ओल्ड हो गई थी, तो इन्हें लगभग हराना अब आसान हो गया था। पर लेकिन ये बहुत ही ख़ास इस वजह से है क्योंकि ये फ्यूजन मूव कर सकती थी और उनके पास बहुत ही ज़्यादा रेयर स्लग्स थे। एक था वाइट Boon Doc जो सच में बहुत ही ज़्यादा रेयर स्लग है, बहुत कम मिलता है। ये एक तरह का हीलिंग स्लग है और ये सच में फ्यूजन स्लग्स के साथ बहुत अच्छे से अलग अलग पैतरे कर सकती थी और ये बहुत ही ज़्यादा फ्लेक्सिबल है। और उन्होंने Elie Shane और साथ ही साथ ट्विस्ट को भी हराया है और इन्होंने ही Will Shane और Dr Black को ट्रेन किया था, तो इस वजह से ये हमारी नंबर थर्ड पोजीशन पे जगह बनाती है। तो जो हमारी नंबर सेकंड पोजीशन पे वो है Dr Black. जी हाँ, काले पानी का राजा, और ये एक तरह का बिजनेसमैन है। इसको लगभग Slugterra पे रूल करना है और ये ज़्यादातर अपने स्लग्स जो है ghouls को इस्तेमाल करता है और इसने बहुत सारे काम किए हैं और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा स्लिंगर है। और साथ ही साथ ये डार्क जूम से भी काम किया है मिलके और उसका पार्टनर था जो है डियाल्बो नाचोस। जी हाँ, और Dr Black एक तरह का बिजनेसमैन है और Dr Black वही काम करता है जहाँ उसे प्रॉफिट दिखता हो, जहाँ उसे लगता है कि हाँ ये इसके लिए ही चीज़ बनी है और ये किसी के बारे में नहीं सोचता, सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में सोचता है। क्योंकि इसके साथ पहले एक बहुत ही बुरा इंसिडेंट हो चुका था, तो इस वजह से इसने ब्लैक इंडस्ट्री चालू की। और Dr Black का सपना है कि वो पूरे Slugterra से राज करे, Slugterra और ghouls की आर्मी बने, और ये इस वजह से हमारी नंबर सेकेंड पोजीशन पे है। तो जो हमारी नंबर 1 पोजीशन पे आता है वो है Elie Shane. Elie Shane Will Shane का बेटा है और साथ ही साथ जब Elie Shane 15 साल का हो गया था तो उसे Slugterra में एंटर होने के लिए कहा गया था, क्योंकि Will Shane की डेथ हो गई थी तो Elie Shane, एक शेन की ज़रूरत थी Slugterra को, और Elie Shane 15 साल की उम्र में Slugterra पे जाता है। और Elie Shane बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस कैरेक्टर बनते जाता है। शुरुआती एपिसोड में Elie Shane इतना खास नहीं था स्लिंगिंग में, पर लेकिन धीरे धीरे करके वो बहुत ही ज़्यादा मैच्योर होते जाता है और स्लिंगर में बहुत ही ज़्यादा ताकतवर होता है और Slugterra के लिए वो एक तरह से हीरो रहता है। और Elie Shane ने ही doctor Black, unbeatable master, Twist, Diablo Nachos और जैसे ताकतवर स्लिंगर्स को हराया है। और इस वजह से Elie Shane का पार्टनर, जी हाँ एक है, वो है इन्फर्नो स्लग, जो Will Shane का पार्टनर हुआ करता था और Dr Black का भी, जो है बर्पी। और Elie Shane अपने स्लग्स को नाम भी देता है और वो बहुत ही अच्छा नेचर का है और इस वजह से Elie Shane हमारी नंबर 1 पोजीशन पे जगह बनाता है। तो हाँ गाइस, तो यही थे top 10 strongest slug slinger of Slugterra. तो हाँ गाइस, सच में ये लिस्ट को प्रिपेयर करने के लिए बहुत टाइम लगा। तो आपको क्या लगता है कि कौन से मेंबर को कौन सा पोजीशन देना चाहिए था, कौन सा रैंक, तो आप कमेंट सेक्शन में आराम से बता सकते हो। तो वीडियोस को लाइक करो, वीडियो का लाइक है मैं 4000 लाइक, जितनी जल्दी वीडियोस पे लाइक आते रहेगी उतनी जल्दी न्यू वीडियोस आते रहेगी। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करो और बाजू का जो बेल आइकन है उससे भी दबा देना। तो जब तक के लिए do whatever you want to do, good bye.